Hello everyone, welcome back to sweet simple life. कैसे हो आप सब? सो मॉर्निंग का रूटीन यहाँ स्टार्ट हो गया है। एज़ यूजुअल मेरा व्लॉगिंग क्या बोलते हैं ना, व्लॉग मॉर्निंग से ही स्टार्ट होता है जनरली, क्योंकि इवनिंग में इतना कुछ होता नहीं है मेरे पास दिखाने को, क्योंकि हम लोगों का डिनर वगैरह लंच जो भी हो एक साथ ही दोपहर को ही हो जाता है और कभी कभार हल्का फुल्का हो जाता है नाइट में। सो इसलिए मैं मॉर्निंग से ही स्टार्ट करती हूँ। सो यहाँ मेरी जो भी ब्लैक टी मैं लेती हूँ अभी वो हो गई मॉर्निंग की। मेरी दवाई वगैरह मुझे कट करके रखनी थी वो मैंने कर कट करके रखी और लेनी थी वो भी मैंने ले ली। और बस यहाँ पे अब स्टार्ट करूँगी। और एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। हम लोग यहाँ से मूव हो रहे हैं दूसरी जगह पे। सो बस आपको आ, अभी महीना है, एक महीना तो यहाँ है ही है हम लोग, one month I think one month से भी थोड़ा ज़्यादा होगा। सो नेक्स्ट मंथ से हम लोग मूव हो जाएंगे, maybe middle of the month probably मई से। सो आप लोगों को ये अपडेट देनी थी, मेरी खुशी आप लोगों के साथ शेयर करनी थी मुझे। और यहाँ मैंने मूंग भिगो के रखे हैं और जुकीनी का रोटी है ना वो खानी थी मौसमी को, फिर उसका माइंड चेंज हो गया, बोलती है फ्रूट खाऊंगी। सो मैंने उसके लिए कीवी और एंड ऑरेंज निकाल लिया है और मैंने अपने लिए दूध गर्म करके मैं निकल गई थी वॉलमार्ट, क्योंकि मुझे ग्रोसरी करनी थी। सो जब तक मैं ग्रोसरी करके आऊँ ना तो अच्छे से वो थोड़ा सा रूम टेम्परेचर हो जाए, ठंडा हो जाए मेडिसिन लेने के लिए। और यहाँ मशरूम ये देखिए आगे वाला है ना थोड़ा सा स्पॉट दिख रहे थे उसमें से, लेकिन पीछे से वाला बहुत ही फ्रेश लग रहा था। सो जो भी मुझे लेना था वॉलमार्ट से सारा कुछ ऑलमोस्ट यहाँ पे ले लिया है मैंने। और मौसमी का कॉल आ गया था बीच में कि उसे वो मेपल सिरप चाहिए। एक टाइम ऐसा था ना वॉलमार्ट इजीली चीज़ें पता चल जाती थी, पता था कि किस आयल में क्या चीज़ है। और अभी मुझे ढूंढनी पड़ रही हैं चीज़ें, क्योंकि दो साल से लाइफ जैसे स्टॉप सी हो गई थी ना कोरोना की वजह से, बाहर ही नहीं निकलते थे। सो इतना मैंने कौन से आयल में है कौन से आयल में है वही मैं भूल गई थी। फिर मैंने मौसमी को फ़ोन करके पूछा कि यार ये कौन से आयल में है। मौसमी मुझे हंस रही थी, मम्मी आपको पता नहीं है वॉलमार्ट में कौन से आयल में क्या चीज़ है। मैंने बोले हाँ यार भूल गई, क्या करूँ <laughs> अब। तो बस वही ढूंढते ढूंढते काफ़ी टाइम लग गया था उसमें से। सो फाइनली लेके निकली और जब बाहर लेके निकली तो देखिए इतनी ज़ोरों से बारिश हो रही थी, हो चुकी थी एक्चुअली। मैं बाहर निकली तो बहुत ही वो कहते हैं ना झुरमुर वाली चल रही थी अभी तो, लेकिन काफ़ी ज़ोरदार से हो रही थी। फिर उसके बाद यहाँ मैं सी वी एस में आ गई मेरी मेडिसिन पिकअप करने के लिए। ये ना एवरी अदर डे इन लोग नोटिफिकेशन देते हैं, ऐसा नहीं है कि एक साथ ही दे दें एक महीने में सारी दवाइयाँ। लेकिन अभी तो पिकअप करके घर ही जाऊँगी ना, कई बार फिर नोटिफिकेशन आती है कि दूसरी मेडिसिन रेडी है, तो फिर हाँ तो यही है, फिर से दौड़ना पड़ता है सी वी एस में। अब क्या करें, कोई चॉइस भी नहीं है। सो बस यहाँ जो चीज़ धोने की थी वो मैंने धो दी, जैसे कि मिल्क का गैलन हो गया, मेपल सिरप की बॉटल हो गई, ये सारी चीज़ें तो धुल जाती है।
और यहाँ पर ये देखो सारा बाज़ार फैला के बैठी हूँ। सो इसमें से जो भी अभी तो फ्रिज में नहीं रखूँगी, थोड़ी देर रख रहने दूँगी, पहले लंच वगैरह बना दूँ, जो भी कुछ धोना था मैंने वो धो दिया यहाँ पे। आ, कुछ इसको है ना डिप करके भी रखा है वेजिटेबल को साइड में। सो यहाँ मैं लंच की तैयारी पहले कर लूँगी, फिर उसके बाद तब तक वो दस मिनट तक तो वैसे भी मैं वेजिटेबल सारे भिगो के रखती हुई हूँ। सो फिर उसको मैं वॉश करके जहाँ रखना है सूखे सूखने को रख दूँगी, एक्चुअली ओवरनाइट रख देती हूँ, सो अच्छे से वो ड्राई हो जाते हैं। सो बस यहाँ पर मैं मूंग भिगो के गई थी, सुबह से उठी थी ना तब से मैंने भिगो दिए थे यहाँ पे। सो जो ग्रीन मूंग होते हैं वही मैं बनाऊँगी आज, और फ्रेशली जो सिलेंट्रो आया है वो भी मैं लेके आ गई यहाँ से वॉलमार्ट से। सो वो भी मैं धो के इसमें डालूँगी। सो सारी कुछ तैयारियाँ कर लेंगे यहाँ। और मूंग मैं कोई ग्रेवी वाला नहीं बनाती हूँ, मीन्स ढीले बनाती हूँ, लेकिन वो अनियन टमाटो नहीं डालती हूँ, बस ऐसे ही आज राई जीरा का यहाँ छौंक लगा देंगे इसमें तेल के अंदर। और बहुत सारा लहसुन यहाँ मैं डालूँगी, इस तरह से फ्रेशली कट किया हुआ है, इसमें टेस्ट बहुत सारा अच्छा आता है। और ग्रीन चिली भी डाल देंगे इसके अंदर। आज ग्रीन चिली भी बहुत अच्छी मिल गई थी वॉलमार्ट में से, तो मैं वो भी लेके आ गई हूँ थोड़ी बहुत। सो अच्छे से इसे मैं थर्टी फोर्टी सेकंड जितना यहाँ सौटे कर लूँगी और थोड़ी सी हींग डाल दूँगी इसके अंदर मैं। अराउंड ये छोटी चम्मच है मेरी हींग में, मैं वैसे भी छोटी चम्मच रखती हूँ। सो वो डाल दिया है यहाँ पे। और हमारे वही देसी मसाले, धनिया जीरा powder, Kashmiri red chilli powder हो गया, गरम मसाला थोड़ा सा डाल दूँगी। सो बस ये सारे मसाले अच्छे से यहाँ भून लेंगे तेल के अंदर। हल्दी डाल दी है यहाँ पर एक चम्मच मैंने। और बेसिक मसाले हमारे होते हैं उससे ही टेस्ट बहुत अच्छे आते हैं। और यहाँ पर ना कुकर का विसल लगाने गई ढक्कन ढकने के लिए, सो उसके ऊपर का ये आ, जो होल्डर होता है ना विसल के ऊपर का, वो निकल के गिर गया। सो बस इसे मैं फिट कर रही थी, लेकिन समझ में नहीं आ रहा था किस तरह करना, लेकिन किसी तरह से फिर आ गया, क्योंकि कभी मैंने पहले कभी किया नहीं इस तरह की, वो चांस ही नहीं आया, कभी निकला ही नहीं था। सो होपफुली इसमें विसल आए, क्योंकि डर भी लग रहा था कि कहीं ये फटे वटे ना, कुछ मैंने गलत ना कर दिया हो, क्योंकि इससे पहले बहुत साल पहले इसी तरह से मूंग ही बना रही थी, तब कुकर फटा था मेरा।
विसल का कोई प्रॉब्लम नहीं था, शायद वाइसल का कोई प्रॉब्लम था उस समय तो, लेकिन विसल आ गई थी फाइनली। और यहाँ पे मैंने आवाकाडो, मैं बता रही थी आवाकाडो जो है ना वो हेल्थ हेल्दी तो बहुत ही होते हैं, लेकिन इसमें पोटेशियम भी काफ़ी होता है, सो हमें देख के खाना चाहिए। लेकिन मौसमी बहुत यूज़ करती है इसका, विच इज़ रियली गुड है हेल्थ के लिए। सो बस यहाँ पे सारी सब्जियाँ भी मैंने सुखो दी है धो के। सो ओवरनाइट मैं उसे वैसे ही रख दूँगी, फिर अर्ली मॉर्निंग उठ के ना सारा कुछ मैं उसे सेट करूँगी फ्रिज में। सो यहाँ बस विसल आ गई थी, डर तो लग रहा था लेकिन फिर भी <laughs> आ गई विसल, तो एक सुकून सा मिला ना कि हाँ हो गया वो। और यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा और ज्वार का मिक्स करके रखा है, उसी की मैं रोटियां बना दूँगी। ये इसमें ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं जाता है और मैं जो रूटीन की रोटी होती है ना उसमें सॉल्ट नहीं डालती हूँ। सो इस तरह से हम सॉल्ट इनटेक भी कंट्रोल में कर सकते हैं। सो बस सब्जी वगैरह में हो वही सॉल्ट होता है, इसमें राइस में भी नहीं डालती हूँ मैं और इसमें भी नहीं। अदर कोई स्पाइसी राइस बना दिया तो डिफरेंट स्टोरी है। और यहाँ पर लास्ट में अब आ रही है सैलरी, जो जूस के लिए भी ख़त्म हो गया था मटेरियल, सो वो भी लेके आई। सो सैलरी में भी काफ़ी मिट्टी होती है, सो इसे भी काफ़ी देर लगभग फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट में डुबो के रखती हूँ, सो उसमें अच्छे से सारी मिट्टी निकल जाए। सो लास्ट में ये करती हूँ काम, सो अच्छे से ये इसका काम करता रहे, मैं यहाँ पे अपना करती रहूँ। और क्यूकम्बर भी बहुत अच्छे से मिले थे और क्यूकम्बर भी हमारे kidney के लिए बहुत ही हेल्दी होते हैं, लेकिन कई बार यहाँ अच्छे नहीं आते हैं, सो इसलिए मैं बहुत ही कम मेरे घर में आती है, अदरवाइज़ मुझे पसंद भी बहुत है। सो बस हमारा सिंपल सा ही लंच रेडी हो गया है। मौसमी के लिए मसाला वाला अनियन दिया है उसको और Husband को भी, क्योंकि उसमें सॉल्ट ऊपर से आता है ना तो मैं नहीं लेती हूँ। सो मेरी प्लेट अलग थी वो बिना अनियन वाली। और बस यहाँ वेजिटेबल सारे मैंने स्प्रेड कर दिए हैं और यहाँ पे वॉशर भी मैंने लगा दिया है, डिश वॉशर दोपहर के। और यहाँ पर ना बाहर बहुत ही वेदर ख़राब था, थंडरस्टॉर्म हो रही थी ज़ोर से और अभी पाँच साढ़े पाँच कुछ हो रहे हैं और जैसे नाइट हो गई हो ना उस तरह का वेदर हो गया था। सो मैंने चाय चढ़ा दी यहाँ, क्योंकि मैं भी एक तो ब्लैक चाय पीती हूँ ना सुबह, सो वो याद आ जाती है इस समय। हालांकि मैं बहुत।
तो यहाँ मैंने जो मिर्ची और तुलसी लगा के रखा है ना, उसके सीड्स थोड़े थोड़े से अच्छे से निकले हैं, लेकिन उसके ऊपर ये चादर गिर गई थी, तो सोचा कहीं फिर से ये चले ना जाए ना, इतने अच्छे से फूटे हैं ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। सो बस इसको मैं ठीक कर रही थी और एक पॉट भी यहाँ रख दूँगी, बारिश का पानी उसमें कलेक्ट करूँगी जिससे मैं इसमें दे सकूँ, क्योंकि उससे बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। और हाँ, चाय भी ऑलमोस्ट डन है। जैसे मैं बता रही थी कि मुझे तो चाहिए ही होती है, लेकिन मैं अवॉइड करती हूँ दो टाइम अभी पीने का, लेकिन वही ये वाली चाय याद आ जाती है। लेकिन आज Husband बोल रहे कि नहीं मुझे भी पीनी है, वो पीते नहीं फिर भी उन्हें आज एक दिल कर गया तो मैं बना ली। लेकिन नसीब देखो, इतना थंडर स्टॉर्म हो रहा था ना, तो चाय हम लोगों ने स्टार्ट की थी, थोड़ी बहुत पी और फ़ोन में नोटिफिकेशन आ गया। जब भी इस तरह का थंडर स्टॉर्म होता है, नोटिफिकेशन आए ना कि सीवियर वेदर है, तो जल्दी से हमें डाउन स्टेयर का जो भी बाथरूम हो जिसमें विंडो ना हो, वहाँ जाके बैठ जाना होता है। अदरवाइज़ कोई भी हैवी टेबल हो गया, बेड हो गया, उसके नीचे जाना होता है। सो हम लोग बाथरूम में चले गए, लेकिन मैं तो चाय यहीं छोड़ के गई थी, Husband चाय साथ लेके गए, बोल रहे हैं नहीं नहीं चाय थोड़ी फेंकनी होती है, चाय तो लेके जाऊंगा। तो बाथरूम में बैठ के <laughs> पी रहे थे वो, इतनी हंसी आ रही थी हम लोगों को। सो चाय फिर बस थोड़ी सी ही पी, बाकी तो निकाल दी मैंने, और उनकी भी ठंडी हो गई थी, सो उन्होंने भी फिर निकाल दी, क्योंकि ठंडी चाय तो वैसे भी मज़ा नहीं आती ना पीने में। सो बस यहाँ पे ऑलमोस्ट इवनिंग का टाइम है। इवनिंग में हमारे यहाँ इतना कुछ ज़्यादा बनता नहीं है, एक ही टाइम मैं तो वैसे भी लेती हूँ, जैसे आपको हर व्लॉग में बताती हूँ। और मोस्टली बच्चे होते हैं ना, उनको तो चाहिए दो तीन टाइम। सो वो यहाँ पे मैं उसकी तैयारी कर रही थी, उसको पूछा क्या खाना है। यहाँ देखिए बिल्ली, बिल्ली के खेल भी बहुत है, इतनी भूखी हो जाती है ना, पता नहीं क्यों, उसको टाइम टू टाइम देते रहते हैं, फिर भी वो ऐसे ही करती है, डालने ही नहीं देती उसके कंटेनर में। और वेदर कितना प्यारा हो गया है, सारे पेड़ पौधे इतने अच्छे से क्लीन हो गए हैं। सो बस मौसमी को यहाँ चीज़ टोस्ट खाना था, सो वही बनाया यहाँ पे। और मोस्टली वो बना लेती है अपने आप, ऐसा अगर कटिंग वटिंग करनी हो कुछ सब्जी वगैरह की, कोई भी वेजिटेबल, तो मैं कर देती हूँ, अदरवाइज़ तो वो कर लेती है इस तरह की चीज़ें। और बस ये उसका हो गया है, हम लोगों का तो हो ही गया था दोपहर को। और फिर मैं अगले दिन के लिए यहाँ पे वही दो मटके में एक में पानी भर के रखूँगी और दूसरे में सौंफ और द्राक्ष में भिगो के रखूँगी सुबह के लिए। सो, बस यही तक का था आज का ये vlog. So I hope so आपको पसंद आया हो। पसंद आया तो please like कमेंट ज़रूर से करना। नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और आपको आगे वाले वीडियो में अब moving की अपडेट मिलती रहेगी। ट्राई करूँगी बहुत कम moving का डालूँ, लेकिन फिर भी आते ही रहेगा थोड़ा बहुत व्लॉग। सो चलिए फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में। Until then take care and bye bye.